नमस्कार, आप देख रहे हैं टोटल न्यूज। चुनावी बिगुल बज चुका है और 2019 के रण के लिए सियासी योद्धा भी तैयार हैं। हम भी तैयार हैं अपने खास कार्यक्रम चक्रव्यूह के साथ। और चक्रव्यूह में आज मेरे साथ मेरे दो सहयोगी ललित नारायण कांडपाल और पूजा राठौर शर्मा। और चक्रव्यूह में जिस शख्सियत को आज हम घेरेंगे वो हैं BJP सांसद Ramesh Bidhuri जी। रमेश जी, बहुत बहुत स्वागत हमारे खास कार्यक्रम चक्रव्यूह में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपने चक्रव्यूह में लेकिन घेरने के लिए बुलाया और ये पॉलिटिशियन है जो आसानी से आ जाते हैं, देख लो।
बहुत शुक्रिया, आभार आपका आने के लिए। करते हैं सवालों का सिलसिला शुरू और घेरते हैं चक्रव्यूह में आज Ramesh Bidhuri जी को। एक बार फिर से बहुत स्वागत आपका और आभार आने के लिए रमेश जी। Ramesh Bidhuri वो शख्सियत है, वो नाम है जो कि देसी अंदाज के लिए जाना जाता है। आक्रामक हैं आप, तेज तर्रार हैं और यही अंदाज लोगों को भाता भी है। अपने इलाके में आप काफ़ी लोकप्रिय हैं। मैं सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि पाँच साल अगर आपका देखें, आप मुड़कर अगर देखें तो कौन से काम हैं जिसे आपने किया और आपको आश्वस्त था आप उन कामों के लिए कि जनता आपको पसंद करेगी और आने वाले चुनावों के लिए आपको वोट करेगी।
पहले तो धन्यवाद टोटल चैनल के लिए। मैं बोलूँगा कि टोटल चैनल ने अगर वहाँ से फीडबैक ली है और मेरे को लोकप्रिय जनता ने बताया तो उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दूसरा, केजरीवाल साहब की सरकार आने के बाद सभी काम मुश्किल हो गए थे कि स्टेट के अंदर स्टेट के अंदर पावर होती है सभी डेवलपमेंट के कामों को आगे करने की। हम सबका सौभाग्य है और दिल्ली की जनता को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन चुनाव में पुनः भारतीय जनता पार्टी को जिताया, जिसके कारण से कुछ डेवलपमेंट के काम हम करने में सफल रहे हैं। इस प्रकार के काम डेवलपमेंट के हैं जिनको करने में फिर सफल रही। अगर निगम में भी दिल्ली सरकार ही रहती तो बहुत कठिनाई होती और दिल्ली नरक का अड्डा बन गया होता, जिस प्रकार से केजरीवाल साहब ने एक के बाद एक बहाना बनाते रहे, केंद्र काम नहीं करने दे रहा, केंद्र काम नहीं करने, जबकि उनके पास अपना चौवन हज़ार करोड़ रुपया फंड है और वो अपनी मन मर्जी के अनुसार उस फंड को कैबिनेट में ले जाने के बाद पास करके लगा सकते हैं, लेकिन वो अपने झगड़ों में लगे रहे। चोरों का झगड़ा होता है बंटवारे के ऊपर। जब चोरी करने जाते हैं तो बहुत धीरे धीरे चुप चुप सब एक दूसरे के गले मिलकर जाते हैं, आवाज़ ना आ जाए, कोई सुन लेगा देख लेगा। लेकिन जब चोरी कर लेते हैं तो मैं तो अंदर था, पकड़ा तो मैं जाता, तू तो बाहर था, तू बाहर से भाग जाता, तो चोरों का झगड़ा तब होता। तो सत्ता प्राप्त करने के बाद चोरों का झगड़ा शुरू हो गया और चार वर्ष तक वो झगड़े में लगे रहे।
चलिए, इन आरोपों की तो बाद में बात करेंगे, लेकिन आपका जो इलाका है हाई प्रोफाइल इलाका है और चमचमाती इमारतें हैं, चाहे जेएनयू इंस्टीट्यूट की बात की जाए, आईटीआई की बात की जाए, एम्स जैसे बड़े चिकित्सा केंद्र हैं आपके इलाके में, लेकिन दो सबसे बड़ी समस्या, एक गंदगी की और एक अतिक्रमण की।
एम्स और आईआईटी वगैरह सब नई दिल्ली पार्लियामेंट में आ गई हैं। वो पुराना साउथ दिल्ली हुआ करता था। अभी जो साउथ दिल्ली पार्लियामेंट की सीट बनी है उसमें ज़्यादातर रूरल बेल्ट बनी हुई है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी हमारे में है, वसंत कुंज हमारे में है, वसंत विहार भी हमारे यहाँ पास नहीं है, पालम एयरपोर्ट हमारे में है। ये साउथ दिल्ली पार्लियामेंट में पड़ता है जी। लेकिन साउथ दिल्ली के नाम से तो रिंग रोड से जितना भी वेस्ट में पोर्शन आता है, साउथ में आता है, उसको साउथ ही मानते हैं, तो इसलिए उसको साउथ कह रहे हैं आप। तो हमारा रूरल बेल्ट गरीब तबका साउथ दिल्ली में ज़्यादा है और वहाँ कठिनाई बहुत ज़्यादा थी पीने के पानी की।
कठिनाई बहुत ज़्यादा आती है वहाँ ट्रैफिक जैम की, ट्रैफिक की व्यवस्था वहाँ ठीक नहीं है। कठिनाई वो बहुत ज़्यादा एजुकेशन बच्चों के पढ़ाई की, कठिनाई बहुत ज़्यादा है वहाँ को कॉलेज ही नहीं है, कठिनाई बहुत ज़्यादा है वहाँ मेडिकल फैसिलिटीज़ ही नहीं है, एम्स और सफदरजंग आना पड़ेगा और साउथ दिल्ली से निकल कर आएंगे तो आधा पौना घंटा लगेगा अगर इमरजेंसी में जरूरत पड़े। तो इस प्रकार की अनेकों प्रकार की कठिनाइयों से भरा हुआ पंद्रह साल Congress के शासन में रहते हुए और चार साल केजरीवाल महाशय जी को होते हुए वहाँ कठिनाइयाँ बहुत रही हैं उन लोगों के लिए।
नहीं नहीं भाई साहब, लेकिन एक सवाल तो ये है कि आपकी उपलब्धि क्या रही?
हमारी उपलब्धि वो रही जो हिस्टोरिकल रही। आज तक मेरा ये चैलेंज है आपके चैनल के माध्यम से और चक्रव्यूह के माध्यम से कि जो डेवलपमेंट के काम पिछले पाँच वर्ष में उस साउथ दिल्ली पार्लियामेंट के अंदर हुए वो हिस्टोरिकल हैं।
बताइए।
पच्चीस कम्युनिटी सेंटरों का निर्माण, गरीब आदमी शादी ब्याह बारात कहाँ करें, फार्म हाउस में दो लाख से चार लाख रुपए पैसे कहाँ से दे। पच्चीस कम्युनिटी सेंटर हमने वहाँ पर बनाए हैं, इक्कीस नए बनाए हैं, चार जो अंडर कंस्ट्रक्शन पहले थे उनको पूरा करके पूरा कराया हमने वहाँ पर। ट्रैफिक के माध्यम से महिपालपुर से अगर हम एयरपोर्ट की तरफ जाएं, आधा आधा घंटे जाम में लगते थे। एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए की लागत से दक्षिणी दिल्ली के लोगों को एयरपोर्ट जाने के लिए जाम में नहीं घुसना पड़ेगा और वो सेंटर का पैसे से बना है। बीस करोड़ रुपया पीडब्ल्यूडी सड़क पर लगाना था, केजरीवाल साहब ने देने से मना कर दिया। हरदीप पुरी यूडी मिनिस्टर का मैं धन्यवाद करूंगा, उन्होंने कहा यह हम सेंटर के ही पैसे से लेकर बनाएंगे, चिंता मत करो, प्रोजेक्ट को रोकेंगे नहीं। तीसरा, सात वर्ष से पेंडिंग फ्लाईओवर था, अंडरब्रिज था जो रेलवे का सरिता विहार की तरफ निकलते हैं, सात वर्ष से अंडर कंस्ट्रक्शन था। वेंकैया जी के यूडी मिनिस्टर बनने के बाद विद इन सिक्स मंथ हमने उसको तैयार कराया। रेलवे के माध्यम से फुट ओवर ब्रिज बनना था बिजवासन के अंदर, हरकेश नगर के अंदर, चालीस साल से इतने एक्सीडेंट होते थे, लोग कहते थे सब नेता आते हैं झूठ बोलकर चले जाते हैं। हमने एक ही साल में उसका शिलान्यास भी किया और अनावरण भी किया रेलवे के माध्यम से।
लेकिन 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 रमेश जी, आपने इतनी सारी उपलब्धियां अपनी बताई, लेकिन एमबी रोड, हाँ, एमबी रोड और एमजी रोड जो आपके वहाँ के बड़े मशहूर इलाके हैं और जो कि जाम के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं अपने हैवी ट्रैफिक के अलावा, और एम्स से लेके मेहरौली तक का हाल सभी लोग जानते हैं, इसके लिए तो कुछ नहीं हुआ।
अभी तो दस परसेंट भी नहीं है। ललित जी, मैं वही कहना चाहता हूँ, राज्य सरकार केजरीवाल साहब की है, दोनों सड़कें पीडब्ल्यूडी के अंडर आती हैं। तेरह सितंबर दो हज़ार सोलह को गडकरी साहब ने मीटिंग बुलाई और सत्येंद्र जैन केजरीवाल साहब को बुलाया दोनों को। केजरीवाल साहब ने सत्येंद्र जैन आया, उन्होंने कहा इस सड़क को मुझे दे दो, नेशनल एट से नेशनल टू मथुरा रोड को मैं जोड़ने के लिए एलिवेटेड सड़क बना दूंगा और हम पैसा लगा देंगे। सत्येंद्र जैन बोलता है, ऑन रिकॉर्ड है ये, उसने कहा हमारे पास पैसा बहुत है, हमारी सड़क है, हम खुद बनाएंगे उस पर। देने से मना कर दिया। एक वर्ष का टाइम मांगा सत्येंद्र जैन जी ने। यूडी मिनिस्टर गडकरी साहब के नेशनल हाईवे मिनिस्टर के चैम्बर में मीटिंग हुई, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से, हम सारे एमपी साथ थे, लेकिन ना तो बनाया और ना दिया। तो पीडब्ल्यूडी की सड़कें हैं जो केजरीवाल साहब कहते हैं, आप भी बाद में कहोगे कि वो तो कहता है कि केंद्र मुझे काम नहीं करने दे रहा। पीडब्ल्यूडी के डिसीजन लेने में, हॉस्पिटल बनाने में, एडमिनिस्ट्रेशन के दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन के स्कूल हायर सेकेंडरी उन तक कर लीजिए, जल बोर्ड के चेयरमैन खुद केजरीवाल साहब हैं, इसमें केंद्र सरकार का लेना देना ही नहीं है।
लेकिन मैंने कहा वो अपने बंटवारे पर लड़ते रहे, एक के बाद एक उनके विधायक छोड़कर जाते रहे, कुमार विश्वास को निकालना है, प्रशांत भूषण को निकालना, उसमें लगे रहे।
अच्छा अच्छा ये बताइए सर, अवैध अवैध निर्माण के लिए कौन जिम्मेदार? क्योंकि आपके इलाके में बेइंतहा अवैध निर्माण, उसके कारण कारण तो हमने ये भी सुना है कि जो तुगलकाबाद किला है उसका वजूद भी काफी खतरे में है।
और अति मैं इसी में एक सवाल थोड़ा सा आगे ऐड कर दूं कि अतिक्रमण की जिम्मेदारी सीलिंग, अतिक्रमण की जिम्मेदारी एमसीडी की है, जिस पर आप हैं।
देखो, I am sorry, I am sorry, unauthorised colony सब दिल्ली सरकार के अंतर्गत आती है।
hmm
मीडिया के माध्यम से भी कुछ लोग हैं, उनको जानकारी नहीं और हम गुमराह करने का प्रयास करते हैं। लैंड की मालिक केवल केंद्र सरकार केवल अर्बन लैंड की है जो डीडीए के अंडर आती है। एसडीएम, डीसी, जो रिवेन्यू रिकॉर्ड है उसका मालिक दिल्ली सरकार है, ना कि भारत सरकार है।
पानी की भी समस्या यहाँ आपने उठाई, लेकिन आज भी पानी के लिए लोग परेशान हो रहे हैं।
उनके
विपक्ष ये कहता है कि वहां पर कई ऐसे तालाब है, जोहड़ है, जिन्हें जोड़कर जलस्तर बढ़ाया जा सकता था, लेकिन पानी की समस्या के लिए आज भी वहां लोग रो रहे हैं।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मैंने ये बात पार्लियामेंट में भी उठाई है। जो रिवेन्यू के अंडर दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर फ्लड इरिगेशन डिपार्टमेंट है, उनको, उनको मॉडिफाइड करना है, वो भी दिल्ली सरकार के अंतर्गत आते हैं। भारत सरकार के अंदर एमसीडी और डीडीए के अंदर चार तालाब केवल आते थे, उनको ब्यूटीफाइड करके महिपालपुर जाकर देखना, किशनगढ़ जाकर देखना, आप आयनगर जाकर देखना, जौनापुर, वो एमसीडी के अंडर आते थे, तो हमने चारों के चारों सबके सबको रिवाइव करवा दिया है। लेकिन पच्चीस तालाब ऐसे हैं जो revenue department, flood irrigation department ने काम करना है, दिल्ली सरकार का फंड लगना है। बार बार मीटिंग करने के बाद भी एमपी बनने के एक महीने के अंदर चीफ सेक्रेटरी दिल्ली के साथ मैंने मीटिंग की। उस टाइम दिल्ली के अंदर प्रेसिडेंट रूल था, केजरीवाल भाग गया था रिजाइन करने के बाद, उन्हें इक्यावन दिन की सरकार, उनचास दिन की सरकार के बाद। तो वो तालाबों की बात मैं तब से उठा रहा हूं, पार्लियामेंट में मैंने रेज की है मैंने, लेकिन वो उनकी जिम्मेवारी रिवाइव करने की वाटर बॉडी की दिल्ली गवर्नमेंट की है।
हाँ, ये ये तो हमने भी देखा था, तकरीबन उनतीस वाटर बॉडीज हैं। हाँ।
आप नेबसराय का तालाब जाकर देखिए, घिटोरनी का तालाब जाकर देखिए, क्योंकि वो आदर्श गांव के रूप में मैंने अडॉप्ट कर लिया। मैंने कहा मेरा पैंसठ लाख रुपया मेरे रिवेन्यू मेरे फंड से ले लो। गोपाल राय बोलते हैं हमारे पास बहुत पैसा है, हम खुद बनाएंगे। गोपाल राय की जो मीटिंग होती थी रूरल डेवलपमेंट बोर्ड की, उस मीटिंगों में मैं गया हूं। मैं ही दिल्ली में एक सांसद हूं, उनकी हर मीटिंग में गया और गोपाल राय ने एक मीटिंग में बोला भी कि एक ही सांसद केवल आता है। लेकिन जब छह मीटिंगों में जाने के बाद भी जीरो रिजल्ट की रेज अगर BJP के एमपी ने कर दी है, तुम्हारे एमएलए को नॉलेज नहीं है, वो करते नहीं है, हम रेज करते हैं तो उनको आप करने देंगे।
अच्छा, वाटर बॉडीज के अलावा ऐतिहासिक धरोहर भी बहुत हैं आपके इलाके में, उनको संजोने के लिए, रखरखाव के लिए किस तरह की योजनाएं पिछले पांच साल में आपने बनाई?
हमारे वहां आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से कुतुब, पिथौरागढ़ और तुगलकाबाद तीन धरोहर हैं, तीनों की तीनों एज it is हैं। अटल जी की सरकार में उनको ब्यूटीफाइड किया गया। दस साल मनमोहन जी की सरकार रही, मनमोहन जी की सरकार में एक पैसे का काम नहीं हुआ, जो पूरी ब्यूटिफिकेशन की लाइटें लगा वो भी खराब होगी। और अब कुतुब मीनार पर जाकर देखेंगे दस दिन के बाद या तुगलकाबाद के फोर्ट को आप पर देखेंगे तो आपको लगेगा लाल किले की मूर्त नजर आ रही है। और जो ये प्रचार किया जाता है कि वहां पर एंक्रोचमेंट है फोर्ट के अंदर, वो पता नहीं कहां से बातें आती हैं। वो एज it is है फोर्ट, उसमें एक इंच जमीन के अंदर एंक्रोचमेंट नहीं हुई है। जो वॉल सिटी है गांव की, वॉल सिटी के अंदर की जो लैंड है वो गांव वालों की जमीन है, उसको लोग फोर्ट बताते थे। फोर्ट डिफरेंट सेपरेट है, फोर्ट अलग। फोर्ट में महेश जी को मैं लेकर गया, जो हमारे मिनिस्टर थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, उनको ले जाने के बाद सर्वे कराया, उनको दिखाया है, उन्होंने देखा है, ऑफिसर सारे साथ गए हैं। और उसकी ब्यूटिफिकेशन के बाद अगर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, एक हफ्ता बाद, दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद आएंगे, मुझे अच्छा लगेगा।
आपने मैं अब हाँ मैं मैं वही पूछ रहा हूँ कि ये जो आदर्श गांव का आपने जिक्र किया कि मैं मीटिंग में जा रहा था, आदर्श गांव को लेकर एक पड़ताल हमने भी की तो कई सारी चीज़ें इसमें निकल कर सामने आई।
अच्छा, कुछ नए स्कूल कॉलेज का भी आपने वादा किया था, भांची की अगर बात की जाए। हाँ
भाटी माइंस में सालों से सीनियर सेकेंडरी स्कूल की डिमांड है, वो आज तक पूरी नहीं हुई। घिटोरनी के लोगों का कहना था कि पीने के पानी की समस्या है, वो आज तक हल नहीं हुई। भरथल के गांव में मुख्य मार्गों की हालत बड़ी ख़राब है, वो आज तक पूरी नहीं हुई। फिर आदर्श गांव में क्या बदला?
देखो, भरतल गांव के मुख्य मार्ग पर अभी मेरे साथ गाड़ी में बैठकर चलें तो आपको, आप गए होंगे आज से एक डेढ़ महीने पहले, अभी मेरे साथ चलें, मैं दिखाता हूँ, बहुत बढ़िया सड़क है। लालू ने कहा था हेमा मालिनी जैसे गालों की सड़क बनाऊंगा बिहार में, वो तो नहीं बना पाया, पर हमने वहाँ प्रियंका गांधी जैसे गालों की सड़कें बना दी हैं। भरतल में चल के दिखाऊंगा मैं आपको।
रमेश जी माफ़ी चाहूँगी, लेकिन आपको लगता है कि भाषा जो आजकल इस्तेमाल की जा रही है वो शोभनीय है, संसदीय भाषा है?
मैं तो लालू की बात कह रहा हूं, बड़ी बहू ने काढ़ी कार। अब लालू जैसे पॉलिटिशियंस जिनको Congress साथ
नहीं, लेकिन आपने प्रियंका गांधी का एग्जाम्पल
अब अब
लेकर चल रही है,
भी दिया।
उन्होंने
उन्होंने एग्जाम्पल दिए थे, मैंने कहा वो तो शायद नहीं कर पाए।
नहीं नहीं, तो उनके एग्जाम्पल की काट के आप भी इसी भाषा में देंगे?
नहीं नहीं, मैं भाषा में नहीं कह रहा हूं ना जी, मैं तो बता रहा हूं जो सड़कें बनी है। और भाटी के अंदर जो सड़क, हायर सेकेंडरी स्कूल की बात बता रहा हूं, वो गवर्नमेंट की लैंड पिछले चार वर्ष से लगातार, मैं आपको प्रूफ दूंगा, दिल्ली सरकार दे नहीं रही। अब ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने उसको लेने के बाद अलॉट कर दिया हायर सेकेंडरी स्कूल की लैंड, कॉलेज की लैंड। दिल्ली सरकार पजेशन नहीं दे रही, एसडीएम उसके अंडर है, डीएम उसके अंडर है, वो पजेशन ही नहीं दे रहे। घिटोरनी के तालाब के लिए मैंने मैंने कहा ना पैंसठ लाख रुपए, मैंने कहा मेरा एमपी फंड लगा दो आप इसमें दो हज़ार पंद्रह में, क्योंकि फ्लड इरिगेशन डिपार्टमेंट दिल्ली सरकार के अंडर है, टेंडर ही नहीं होने दी केजरीवाल ने। दिल्ली के अंदर केजरीवाल केवल बहाने बनाता है। चार साल बाद उसको पूर्ण राज्य का दर्जा याद आ गया। अब वो कहता है पूर्ण राज्य के दर्जे, पूर्ण राज्य के दर्जे में केवल पुलिस और अर्बन लैंड मिलेगी।
नहीं रमेश जी, मैं एक सवाल ए, हाँ
प्लीज मुझे मुझे एक मिनट, एक मिनट इसको कंप्लीट कर लूं, मैं तीस सेकंड में कर दूंगा। दूसरी बात, केजरीवाल साहब को मैं बता देना चाहता हूं कि जो वो केंद्र सरकार की बात करते हैं, एनसीटी एक्ट नाइनटीन नाइंटी वन में बना था, Congress सरकार में थी, उन्होंने दिल्ली को एनसीटी एक्ट बनाया था, एनसीटी बनाया था, नेशनल कैपिटल टेरिटरी। तो अब वो उनके तलवे चाट रहे हैं Congress के लोगों के, शीला जी मेरे साथ आ जाओ, तो वो शीला को साथ लेकर एमपी जिताकर कैसे पूर्ण राज्य का दर्जा लेंगे?
नहीं नहीं मुझे आप ये बताइए, एक सवाल का जवाब ही दीजिए रमेश जी, अब आप चुनाव में जाने वाले हैं और मुझे आप ये बताइए कि जब अगर घिटोरनी के लोग आपसे कहेंगे कि आपने हमारी पानी की समस्या दूर नहीं की, तो क्या आप वहाँ पर जाकर ये कहने वाले हैं कि केजरीवाल ने हमको काम नहीं करने दिया?
कभी नहीं। आज तक के हिस्टोरिकल इतिहास में अगर मुझे सवाल पहले बता देते मैं प्रूफ देता।
हम्म।
घिटोरनी में जल बोर्ड के अधिकारियों को सीवेज सिस्टम को ले जाकर मैंने पंद्रह इंस्पेक्शन किए हैं पांच वर्ष में, और वहां सीवर लाइन मैंने डलवाई है, वहां सड़कें सारी बन गई हैं, वहां पानी की कुछ
नहीं नहीं, पानी की समस्या, पानी की
वादा तो स्कूल भी खोलने का था।
I am मैं पानी पे आ रहा हूं, पानी पे आ रहा हूं, वहां टेल एंड पे कहीं पानी नहीं है, लेकिन ट्यूबवेल लगाने का काम किसका है?
हाँ हाँ
ट्यूबवेल लगाने का काम। तो देखो केजरीवाल ये कहता रहे मुझे काम नहीं करने दे रहे, आप अपने आप को समझदार समझिए, अच्छी बात है, लेकिन सामने वाले को मूर्ख ना समझिए। तो अब दिल्ली की जनता समझती है, उनको मालूम है कि जल बोर्ड का चेयरपर्सन केजरीवाल है और वो केजरीवाल ने पानी देना है। Due to BJP member of parliament Kejriwal पानी देने के लिए कोताही सीरियसली नहीं रहे।
आप आप मानते हैं आपके आदर्श गांव जब आपने गोद लिए थे तो आपने ये दावा किया था कि दिल्ली में जितने भी सांसदों ने ये आदर्श गांव गोद लिए हैं उसमें मेरा जो है वो एक मिसाल बनेगा, मेरा गांव मिसाल बनेगा। आप आश्वस्त हैं?
हंड्रेड परसेंट मैं आश्वस्त हूं, वो मिसाल ही बनेगा।
स्कूल का वादा था, स्कूल तो खुला नहीं।
वो वो स्कूल केजरीवाल ने कहा था 500 स्कूल बनाऊंगा, हमारे अंडर नहीं है। एमसीडी के 50 स्कूल बने साउथ दिल्ली के अंदर, साउथ दिल्ली एमसीडी में 50 में से 25 अकेले साउथ दिल्ली पार्लियामेंट में हमने बिल्डिंगें बनवाई हैं गरीब बच्चों के एजुकेशन के लिए, वो नहीं बनवा पाई केजरीवाल साहब। उन्होंने कहा हर पार्लियामेंट में तीन अस्पताल खोलूंगा, उन्होंने एक अस्पताल नहीं खोली। मोहल्ला क्लिनिक का केवल नौटंकी की थी और हमने एमसीडी की डिस्पेंसरी को अपग्रेड करके तुगलकाबाद दस बेड बनाई, फतेहपुर दस बेड बनाई और तीसरी पालम में ईएसआई सेंट्रल गवर्नमेंट से बनवाई, वो नहीं बनवा पाए। हमने तीन हॉस्पिटल बनवाई।
नहीं, वो भी मोहल्ला क्लिनिक को लेकर वो भी ऐसे ही प्रचार करते हैं कि जगह जगह मोहल्ला क्लिनिक है
हाँ, कि आप जमीन नहीं दे रहे, आप जमीन,
लैंड उसकी है,
जहां पर हम बनाना चाहते हैं, आप लोग जमीन नहीं देते।
हाँ हाँ हाँ
लैंड उसकी है। मैं केजरीवाल के सामने बैठने को तैयार हूं, लैंड उसकी है, चीफ सेक्रेटरी को साथ बिठा लीजिए,
नहीं, लैंड दिल्ली
नहीं, लैंड
लैंड
सरकार, लैंड दिल्ली
की है।
नहीं है।
सरकार के कहाँ से आ गई?
You are, आप, आप भी ऐसे आप,
हाँ हाँ, नहीं नहीं, यही हमने तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन देखा।
मैं राजनीति छोड़ दूंगा, लैंड दिल्ली सरकार के पास नहीं है भैया, ललित बाबू नहीं है, नहीं नहीं नहीं, केंद्र के पास नहीं है, दिल्ली सरकार के पास है।
हाँ हाँ, तो वही मैं कह रहा हूँ, नहीं है, नहीं है। हाँ जी,
रिवेन्यू लैंड जितनी भी है ग्राम पंचायत की, वो दिल्ली सरकार के अधीन है, केंद्र के अधीन नहीं है। केंद्र के अधीन जो लैंड है वो अर्बन लैंड जो डीडीए की जमीन है, जो डीडीए ने एक्वायर की हुई है, डीडीए की जमीन अपनी मलकियत नहीं है। डीडीए किसी प्रोजेक्ट को लगाने के लिए दिल्ली सरकार से नोटिफाइड करा के कंपनसेशन देता है किसान को, तब टेक ओवर करता है।
नहीं नहीं, वो तो ये कहते हैं,
तो वो तो प्राइवेट लैंड हो गई।
वो तो गांव की जमीन का मामला हो गया, वो तो गांव की
वो ये कहते हैं,
गांव की जमीन दिल्ली सरकार की होती है,
जमीन का, ठीक हो गया, वो गांव की जमीन का।
नहीं नहीं, वो तो ये भी कहते हैं, कह रहे हैं कि वो जहां भी लगाना चाहते हैं आप लोग अलॉट नहीं करते जमीन।
हाँ
हमारा क्या लेने देना। दिल्ली सरकार की ग्राम सभा की जमीन पर केजरीवाल एक फाइल दिखाइए, एक कैबिनेट का ऑर्डर दिखाइए, और उसने कहा है कि इस ग्राम सभा की जमीन पर मैं अस्पताल बनाना चाहता था, और एक दिखाइए, नोटिंग दिखाइए, उसके कहने से छोड़ दो ना।
नहीं, वो तो ये भी, वो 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 ये कहते हैं कि हम बस डिपो बनाना, हम हम बस डिपो, नहीं नहीं, देखिए, मैं राजनीतिक मैं राजनीतिक आरोप की बता रहा हूँ।
I am sorry. हाँ जी
उनका आरोप यह है कि वो बस डिपो बनाना चाहते हैं, आप उनको उसके लिए ज़मीन नहीं देते, स्कूल बनाना चाहते हैं उसके लिए आप ज़मीन नहीं देते, अस्पताल बनाना चाहते नहीं देते।
ललित जी, ललित जी,
अब आप बताइए।
ललित जी, मैं ये बता रहा हूं, राजनीति में, सॉरी, इसमें लोकतंत्र में मीडिया भी चौथा स्तंभ है। मीडिया अपने आप में, मीडिया को ईमानदारी का परिचय देना चाहिए।
बिल्कुल है।
कई बार तो हम पर ही
हाँ
मीडिया को, मीडिया को
नाराज हो जाते हैं कई मौकों पर।
हाँ
नहीं नहीं, हम मैं नहीं हूं, मीडिया को स्टैंड लेना चाहिए एक्चुअली चीजों के ऊपर जाने के बाद।
हाँ
आपको स्टडी करनी चाहिए। स्टडी करने के बाद अगर केजरीवाल ये बात बोलता है तो उसका जवाब BJP से मत मांगिए आप, उसका जवाब केजरीवाल से कहिए ये लॉ के अंदर लिखा हुआ है, रेवेन्यू ग्राम पंचायतों की जमीन तुम्हारे पास है, आप ही अलॉट कर सकते हैं। रिज की आरएमबी, रिज मैनेजमेंट बोर्ड है, अगर फॉरेस्ट की भी कहीं लैंड है उसको भी लैंड ट्रांसफर करने का अधिकार उसका आरएमबी का चेयरपर्सन चीफ मिनिस्टर होता है। ये ये लॉ में है, दिल्ली सरकार के अंडर आता है, केंद्र का कोई लेना देना। वो जो गरीब लोग हैं, मजदूर हैं बेचारे, गांव में कम पढ़े लिखे लोग हैं, बाहर के दिल्ली, उनको मिसगाइड कर रहा है और मीडिया भी उन्हीं की भाषा बोलकर हमसे सवाल
नहीं नहीं, अगर ये, अगर केजरी, अगर केजरी, नहीं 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 नहीं
नहीं
करती है।
नहीं नहीं नहीं, मीडिया को, मीडिया कोई भाषा नहीं बोल रही है।
नहीं नहीं, हम तो पूरी ग्राउंड रिपोर्ट कवर करते हैं सर, और फिर वो सवाल आप तक हम पहुंचा रहे हैं।
मैं रमेश जी, मैं कह रहा हूँ अगर ये परसेप्शन क्रिएट हो गया है तो आप ये लॉ लेकर क्यों नहीं पहुंच रहे जनता के बीच में?
जा रहे हैं ना, जनता जानती है, तभी तो एमसीडी में हमें जिताया, तभी तो पूजा जी दिल्ली यूनिवर्सिटी में हम जीते तीनों बार।
हाँ,
केजरीवाल ने फोटो अपनी लगाई, दिल्ली यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़ने गई, तीनों बार हारे। चौथी बार कम्युनिस्टों से उसने कंपेक्ट कर लिया, अलायंस किया था, कम्युनिस्ट के अलायंस के बाद भी हम जीते। आज वो अपने अपने सर्वे में केजरीवाल 22 परसेंट पे है और Congress 18 परसेंट पे है।
चलिए, आप आप आश्वस्त हैं, रमेश जी आश्वस्त हैं। रमेश जी हमारे साथ आज हैं चक्रव्यूह में, और ये वो सांसद हैं जो कहते हैं कि संसद में ये सुपर पर्सनैलिटी है, इस वजह से कि 93 परसेंट इनकी जो है अटेंडेंस है। लेकिन एक सवाल हम ये भी पूछेंगे कि अटेंडेंस तो इतनी है, लेकिन सवाल इतने कम क्यों पूछते हैं? सिर्फ एक सौ अट्ठासी सवाल इनके कार्यकाल के दौरान। संसद के सुपरहिट सांसद भी हैं आप, लगातार अटेंडेंस आपकी बनी रहती है, आठ विधेयक भी आपने पास किए रखे, लेकिन ये हम जानना चाहेंगे सवाल इतने कम क्यों? क्योंकि जनता तो यही चाहती है कि उनकी आवाज़ अब संसद तक पहुंचाएं।
मुझे लगता है मेरे से ज़्यादा संसद में आवाज़ भी कभी किसी ने उठाई होगी सांसद ने, तो हम हैं दो सौ बयासी BJP के सांसद। उनकी जो क्वेश्चन लगते हैं, क्वेश्चन में बैलेटिंग होती है, वो हमारे हाथ में नहीं है। हम क्वेश्चन लगाते हैं तो बैलेटिंग में कितने निकल कर आते हैं आपके, वो आपके लक के ऊपर है, चाहे जीरो ओवर हो चाहे थ्री सेवेंटी सेवन हो। तो कोई भी क्वेश्चन हम लगाएंगे, तारांकित प्रश्न भी लगाएंगे, अतारांकित लगाएंगे, वो बैलेटिंग से मिलते हैं हमें।
अच्छा, एक एक अहम सवाल भी आपने संसद में उठाया था, जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ की ज़मीन के मुद्दे को लेकर, क्योंकि सब जानते हैं कि वहाँ पर ज़मीन की कमी है और ग्रामीण जो जीवन है वो बेहद अस्त व्यस्त हो रहा है, लोग परेशान हैं। उस उस इशू को लेकर आपने बहुत संजीदगी से उठाया मुद्दा, वो मुद्दा कहाँ तक आगे बढ़ा?
देखो, जब केजरीवाल ने मुझे ज़मीन देने से मना कर दिया, दिल्ली सरकार ने, दिल्ली ग्राम सभा की ज़मीनों ने, कॉलेज के लिए नहीं दिया उन्होंने, तो फिर मैंने डीडीए के पास में गया, डीडीए की ज़मीनें निकलवाई। आज राजपुर गांव के अंदर वहाँ पार्क नहीं था, वहाँ पर कम से कम भी गांव में बाहर के आसपास में कॉलोनी बसी हुई है, पचास हज़ार लोग रहते हैं, पार्क ही नहीं था वहाँ। आज डीडीए की लैंड से दो एकड़ का पार्क वहाँ पर बनवाया। आज हमने मैदानगढ़ी के अंदर दो एकड़ का पार्क बनवाया। आज रग्बी ग्राउंड पूरे भारत में है ही नहीं, रग्बी स्टेडियम पूरे भारत में नहीं है रग्बी स्टेडियम, हमने साउथ दिल्ली में बनाया। डीडीए की सवा तीन एकड़ जमीन अलॉट कराई उसको लेकर। बदरपुर में पार्क नहीं थी, डीडीए की कॉमर्शियल लैंड को हमने पार्क में ट्रांसफर करा के कराया।
लेकिन सर बदरपुर के लोग ये कह रहे हैं हमें पार्क नहीं चाहिए, हमारी जो एंक्रोचमेंट है, जो अतिक्रमण है सड़क के दोनों ओर, वो दूर कर दीजिए बस।
उसको दूर कर दीजिए।
नहीं पता नहीं कौन से बदरपुर के लोग, मेरे पास तो बदरपुर के लोगों ने पार्क मांगा, एक भी बदरपुर का व्यक्ति की स्टेटमेंट लिया अगर ये कह दे हमें पार्क नहीं चाहिए।
ले, अतिक्रमण की
वहां की माता बहनें
रमेश जी, अतिक्रमण, अतिक्रमण पर थोड़ा सवाल इधर उधर हो गया था।
समस्या तो सर लेकिन बनी हुई है ना। हाँ,
आप बताइए अतिक्रमण को लेकर क्या समस्या है?
अतिक्रमण
और आप कैसे सुलझा रहे हैं सर
एमसीडी तो आपके पास ही है।
नहीं, नहीं देखो, अतिक्रमण में एमसीडी हमारे पास है, एमसीडी का लॉ है, गरीब आदमी है, एक की जगह दो बेटे बन गई।
उसे? क्या
ये सरकार ने लॉ बनाना चाहिए था कि सरकार उसकी रजिस्ट्री खोलती दिल्ली सरकार। अनऑथराइज कॉलोनी की बाउंड्री वॉल्स करने, बाउंड्री लाइन करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने केजरीवाल को कहा, केजरीवाल साहब ने दो साल का टाइम मांगा, एजेंसी अपॉइंट करिए और सर्वे करके दीजिए। दो साल बाद भी केजरीवाल साहब अब फिर क्या कहते हैं, मुझे दो साल का और टाइम दे दो।
अभी तक कोई एजेंसी अपॉइंट नहीं करी। प्रदीप हरदीप पुरी यूडी मिनिस्टर ने इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। अब केजरीवाल साहब उन कॉलोनियों के लिए काम ही करने को तैयार नहीं है। अब किसी का पचास गज का प्लॉट है, बेटा बड़ा हो गया, उसको ना शादी करनी है तो, तो एक फ्लोर बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा ऊपर जाके, कहां जाए वो लोग?
अच्छा।
ये सब पॉलिसी बनानी दिल्ली सरकार ने, मास्टर प्लान को अमली जामा पहनाकर सेंटर के पास भेजना है। सेंटर के पास जाने के बाद डीडीओ उसकी अप्रूवल देगी। केजरीवाल साहब ने आज तक कुछ किया ही नहीं चार साल में। एजेंसी का नाम पूछ लो केजरीवाल से आप जाके। On behalf of me central government ने तुमसे कहा था कि अनऑथराइज कॉलोनी जो सोलह सौ तेईस सौ सोलह कॉलोनी है, उनकी आपने बाउंड्री लाइन कर दी, बता दिया कि कहां कहां है, क्यों नहीं करता? ये स्टेट गवर्नमेंट का काम है, उसका तहसीलदार करेगा, उसका पटवारी करेगा, उसका एसडीएम करेगा, हम उसका ऑर्डर दे ही नहीं सकते केंद्र सरकार, वो कर ही नहीं रहा उन कामों को, वो अपने झगड़ों में लगे हुए हैं।
अच्छा।
लेकिन आपके मैनिफेस्टो में एक वादा तो था अतिक्रमण को लेकर, अतिक्रमण आप हटाएंगे, अवैध कॉलोनियों को लेकर आपका वादा था।
अवैध कॉलोनी है ही नहीं, वो सब कॉलोनी जो बसी हुई हैं, जो तेईस सौ कॉलोनी को मैं चर्चा कर रहा हूं, वो कोई अवैध नहीं है। पार्लियामेंट के अंदर दो हज़ार सात के अंदर लैंड प्रोटेक्शन एक्ट आ गया था कि इनको अगर हटाया जाएगा तो सब इनके बदले में कहीं ना कहीं उनको जमीन मुहैया कराई जाएगी, ठीक है ना जी। अटल बिहारी वाजपेयी के जमाने में उन गरीब लोगों की रक्षा के लिए लवाया, Congress की सरकार आ गई दो हज़ार सात में, Congress ने उसको पास किया है, सेंटर में Congress थी। अब वो पार्लियामेंट में एज it is उस वो एक्सटेंड होता चला जा रहा है क्योंकि दिल्ली सरकार काम नहीं कर रही। अगर दिल्ली से केजरीवाल को निजात मिल जाए, दो साल के अंदर अंदर अनऑथराइज कॉलोनी का हम निष्कर्ष निकाल के देंगे आपको, दो साल के अंदर हमारे अंडर आए तो सही ना अनऑथराइज कॉलोनी का सिस्टम हमारे पास सर्वे करने के लिए।
अच्छा।
अच्छा, कुछ चीज़ों को लेकर आप चर्चा में भी रहते हैं और ख़ासतौर पर बयानों को लेकर।
अच्छा, हाँ, बड़ी चर्चा में रहते हैं आप।
एक बयान जो याद आता है और उस पर काफ़ी नाराज़गी भी सबने जाहिर की थी कि यूपी बिहार के लोगों को यहाँ नहीं रहना है।
हाँ।
गलत, वो फेक न्यूज थी, वो मेरे को बदनाम करने के लिए चलाया
हम्म।
लेकिन फिर भी आपकी
गया।
हाँ,
मैंने उसकी कंप्लेंट की, मैंने उसकी कंप्लेंट भी की है।
सरकार
अखबार का नाम बताओ, पत्रकार का नाम बताओ, सभा का नाम बताओ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, आपने उसको लेकर स्पष्टीकरण भी दिया था।
महिपालपुर में कहीं कोई सभा ही नहीं हुई, कोई अखबार की कटिंग दिखाओ मुझे आप।
हम्म, हम्म। ठीक बात।
वो मेरी इमेज को कुछ खराब करने के लिए कुछ लोग, जब उनको कहीं कुछ मिलता नहीं है तो मेरी इमेज को
लेकिन अभी कुछ दिनों
लेकिन लेकिन
डेंट करने के लिए।
पहले लेकिन अभी कुछ दिनों पहले
अभी रमेश, हाँ रमेश जी, मैं बताता हूँ आपको, 31 अक्टूबर 2018 को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर run for unity कार्यक्रम हुआ।
run for unity,
बिल्कुल हुआ।
आपके पूर्वांचल मोर्चा के अध्यक्ष चंद
नहीं, सॉरी, कुछ नहीं था वो, नहीं पूर्व
पूर्व पार्षद हैं वो, आपकी
पूर्व पार्षद,
पार्षद भी नहीं है, नहीं है,
पार्टी के रह चुके हैं, उनकी
अच्छा BJP कार्यकर्ता,
नहीं नहीं, हाँ BJP
पिटाई हुई है, भाजपा कार्यकर्ता।
BJP कार्यकर्ता, ठीक ठीक, BJP कार्यकर्ता, BJP कार्यकर्ता चंदन चौधरी के साथ आपने पिटाई कर दी और
कार्यकर्ता है, BJP कार्यकर्ता, हाँ। फिर देखो, I am सॉरी, अपने बस शब्द वापस
चलिए, आप
धमकी दे दी,
लीजिए,
भाजपा के कार्यकर्ता के
उनका वीडियो जारी हुआ, वीडियो
अपने अपने पहले अपने शब्द वापस ले लीजिए, बताइए
बिधूड़ी जी,
धमकी दे दी, धम नहीं उन्होंने उसके ये नहीं नहीं सुनिए, मैं आप मेरा बात को ध्यान, ध्यान से सुनिए।
मैंने कहां पिटाई की है? आप अपने इतने लीडिंग चैनल से कह रहे मैंने पिटाई कर दी। हाँ। हाँ। हाँ सुनाइए।
चंदन चौधरी जी का आरोप था, उन्होंने एफआईआर में कहा घर बैठ जा नहीं तो पूर्वांचल का नेता बना दूंगा, ऐसा आपने कहा है।
हाँ, अब फिर कह रहे चंदन चौधरी ने कहा, कोई क्लिप है क्या?
इसलिए हाँ, ओ मैं मैं उनके आरोप के आधार पर पूछ रहा हूं सवाल।
आजकल मोबाइल रखते हैं लोग। देखो मेरी बात सुनो, देखो फिर उनके आरोप के आधार, उनके आरोप का ललित जी मैं जवाब दे रहा हूं ना।
रमेश जी, रमेश जी, रमेश जी देखिए, उनका आरोप है, मैं आपसे जवाब मांग रहा हूं, आप बताइए।
हाँ ठीक, देखो ना तो कोई ऐसी बात हुई, वो लैंड ग्रैबर व्यक्ति, अभी तो आप एंक्रोचमेंट की बात कर रहे हो, दुग्गल कॉलोनी में तीन बिल्डिंगें हाई कोर्ट ने सील कर रखी हैं। आरडब्ल्यू के लोग जब as a member of parliament मेरे पास आएंगे कि यहां पर बहुमंजिली इमारतें बन रही हैं, पार्किंग कहां से होगी, पानी कहां से आएगा, ये एक रिवॉल्वर लेकर व्यक्ति उनको धमकाने के लिए जाएगा और वो आरडब्ल्यू के लोग लेकर आएंगे कि गुंडे बसेंगे।
तो क्या कानून आप अपने हाथ में ले लेंगे सर?
नहीं नहीं, मुझे, मुझे तो आपकी बात मैंने सुनी, मुझे तो कंप्लीट कर लेने दीजिए आप। अब उस व्यक्ति को एसएचओ ने, एमसीडी ने एक्शन ले लिया उसके खिलाफ, तो वो ऐसे अनर्गल आरोप मेरे खिलाफ लगा रहा है। आप ये बताओ, आजकल मोबाइल लोग रखते हैं, कहीं किसी मोबाइल की क्लिप में मैंने कहा है का एक चोर कभी भी कोर्ट में अदालत में कहता है मैंने चोरी की है। आप ये बताओ, चंदन चौधरी ने कहा है, ऑथेंटिसिटी क्या है उसकी, मैंने उसको कहा है।
अच्छा, अभी हाल ही में, अभी हाल ही में एक, एक
Delhi BJP की तरफ से आपको नोटिस भी भेजा गया था इस मामले में।
नहीं, कोई मुझे नोटिस नहीं
समारोह,
नहीं नहीं, ये ये
मिला,
हाल ही में एक कार्यक्रम।
दरअसल आपको पूर्वांचल के खिलाफ दिखाने की क्या कोशिश हो, साजिश हो रही है?
कोई मुझे नोटिस नहीं मिला। वो मैं, मैं बता रहा हूं ना, कुछ लोगों को मेरे से भय रहता है, विद इन the party भी, आउट ऑफ the party. उनको लगता है Ramesh Bidhuri जब खत्म होगा तो हमारा नंबर तब आएगा BJP के अंदर, वो ताजा ताजा BJP में लोग आए,
अच्छा रमेश जी, अभी हाल ही में कार्यक्रम, उस कार्यक्रम में गृह मंत्री मौजूद थे और आपने मुख्यमंत्री केजरीवाल के आपत्तिजनक शब्द कहे थे। अभी हाल ही का कार्यक्रम है ये।
पता नहीं कौन से सब मेरे तो, मैंने तो कभी आपत्तिजनक शब्द बोला, आप बताइए कौन सा आपत्ति।
नहीं, मैं बताता हूँ।
हाँ
6 मार्च 2019 को एक स्कूल का उद्घाटन हो रहा था।
जी जी,
उस दौरान आपने कहा, ये खबरें हैं कि Congress की चप्पल चाटते हुए कहा कि आपने कहा कि केजरीवाल Congress की चप्पल चाटते हुए उन कह रहा है कि उसके बिना जीतना मुश्किल है गठबंधन को लेकर। केजरीवाल ने, केजरीवाल ये कह रहा है कि आपने ये कहा कि Congress की चप्पल चाटते हुए कहता है कि उसके बिना जीतना मुश्किल है।
गलत नहीं कहा मैंने, मैं आज भी स्टैंड करता हूँ। सुनिए आप, केजरीवाल ने कहा 2013 के अंदर जब उनको कहा कि आप गठबंधन की सरकार चला रहे हैं, आपकी सरकार नहीं बन पाई, आगे भी आप गठबंधन करेंगे क्या?
नहीं नहीं सर, संदर्भ ठीक था आपका रमेश जी, संदर्भ आपका ठीक
एक मिनट, एक मिनट, ना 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 सुनो
रमेश जी,
था, लेकिन क्या ये भाषा अशोभनीय
पूजा जी सुनो, अरे
हाँ, और
नहीं है? सर, एक
पूजा जी नहीं है ना
सबसे बड़ी बात,
जिम्मेदार पद पे, एक बड़े पद पर आप हैं।
शोभनीय, मैं बता रहा हूं ना, आपको अशोभनीय लगती होगी, आपको लगती होगी, I am sorry, आपको लगती होगी तो मैं उसके लिए चलो मैं अपने, लेकिन मेरी बात तो सुनो आप। उसने कहा कैसा गठबंधन, काहे का गठबंधन, हम तो अपना कैरियर छोड़कर आए। केजरीवाल ने बोला था 2013 में हम कोई गठबंधन, फिर केजरीवाल कह रहा है चांदनी चौक में शीला जी से कह कह कर थक गए, गठबंधन कर लो गठबंधन। ये क्या बोलते हैं इसको?
नहीं, लेकिन ये उदाहरण क्या
इसको तलवे चाटना नहीं कहते।
रमेश जी, रमेश जी, रमेश जी, आप एक ऐसी,
क्या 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 ये भाषा उचित है? सर आपको लगता है
मिन्नत,
रमेश जी, रमेश जी,
भाषा उचित है?
मिन्नत करना, मिन्नत करना, हाँ जी,
रमेश जी, आप, आप एक ऐसी पार्टी से आते हैं जो सुचिता और अनुशासन की बात करती है।
ये अनुशासन की मैंने बात कही है।
नहीं नहीं, ये कहाँ से अनुशासन आ गया, आप बताइए
नहीं नहीं, ये शब्द तो
कैसे नहीं हुआ ललित
कैसे
असंसदीय है,
जी?
अनुशासन आ गया?
ललित
ये शब्द तो
ये
जी
सर असंसदीय है,
राजनीति का, ये राज,
नहीं, कैसे इनको
असंसदीय है।
राजनीति का, राजनीति का स्तर गिर,
कौन असंसदीय भाषा कहेगा? आप किसी के तलवे चाटने की अगर बात कर रहे हैं, मुहावरे हैं ये, ये मुहावरे लिखने वाले किताबों में से हटा दो। ये किसी की ज्यादा चापलूसी करने को मुहावरे में कहते हैं तलवे चाटना, ये मुहावरा है।
नहीं तो तलुए चाटना तो चप्पल चाटना
ये कुछ शब्द होते हैं सर आपत्तिजनक, आपत्ति
उसी
कहां से आ गया
आपत्तिजनक
जनता के
इसमें?
शब्द।
चुने हुए और प्रतिनिधि हैं सर,
रमेश जी, हाँ।
हाँ
क्या आपको ये शोभा देता है?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ अशोभनीय शब्द ही नहीं है, आप उसको जबरदस्ती अशोभनीय बना रहे हैं। ये हमारी डिक्शनरी निकाल लीजिए हिंदी की, उसमें मिलेगा आपको कि चापलूसी करके किसी के सामने गिड़गिड़ाना, उसको तलवे चाटना बोलते हैं। बताओ जी,
चलिए आगे हम बढ़ते हैं।
नहीं, लेकिन उसको आप, आप बेहतर ढंग से कह सकते थे रमेश जी, बेहतर ढंग से आप कह सकते थे।
बोलते हैं। बेहतर, इससे बेहतर ढंग क्या होगा? मैं तो एक मुहावरे को कहा।
कुछ कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो शायद पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं कहना चाहिए, उन्हीं में से एक शब्द।
सर लगता है आपके आपके शायद इन्हीं विचारों और इसी व्यवहार की वजह से पार्टी में भी आपको लेके काफ़ी गुट बटे हुए हैं, आपकी बनती नहीं है Delhi BJP में, इसी वजह से शायद हो सकता है ये सब खबरें आती हैं।
देखो पूजा जी, राठौर जी, Delhi BJP में Ramesh Bidhuri ही एक ऐसा कार्यकर्ता है, ये मैं बड़े चैलेंज के साथ में कह सकता हूं, जो 25 साल से भारतीय जनता पार्टी की किसी न किसी जिम्मेवारी पे है। 25 साल से कॉन्टिन्यूअस पदों पे लोग आते हैं चले जाते हैं आधे, लेकिन कॉन्टिन्यूअस। 1995 में मैं बना पार्टी का वाइस प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट का, 96 में एक साल बाद प्रमोशन होकर मैं बना general secretary.
बिल्कुल आपका पूरा profile sir हमारे पास है, बिल्कुल आपका प्रोफाइल सर हमारे पास है।
Just लिसन मी, 1901 साल बाद मैं जिला अध्यक्ष बना, छह साल सात साल जिले का अध्यक्ष रहा हूं, सात साल कॉन्टिन्यूअस, उसके बाद पांच साल उपाध्यक्ष, उसके बाद आठ साल जनरल सेक्रेटरी, उसके बाद आज भी मैं यूपी का सह प्रभारी हूं, आज भी पार्टी का दायित्व है। 25 साल तक अगर पार्टी मेरे ऊपर विश्वास ना करती, मैं पार्टी की एसेट संपत्ति ना होता, तो पार्टी की लाइबिलिटी होता, तो पार्टी 25 साल तक क्यों मुझे बार बार पद पर बैठा के रखी है?
लेकिन इस बार शायद विश्वास डगमगा रहा है क्योंकि मिड एटीन, टू थाउजेंड एटीन में एक मिड सर्वे हुआ है आपकी पार्टी के अंदर ही, कुछ रिपोर्ट है, कुछ सांसद जो हैं उस पर खरे नहीं उतरे हैं।
ये मेरे मैं मेरी रिपोर्ट मेरी रिपोर्ट अगर आएगी, आपके बड़े बड़े लीडिंग चैनल चैनल भी बोल रहे हैं, मेरी पार्टी के कार्यकर्ता भी बोल रहे हैं, मेरे सर्वे करा लीजिए कि Ramesh Bidhuri साउथ दिल्ली के अंदर ही है जो निश्चित रूप से स्टैंड करता है भारतीय जनता पार्टी की
अब
गौतम गंभीर ने भी ज्वाइन
विचारधारा को लेकर।
अब हाँ, गौतम गंभीर ने ज्वाइन कर लिया है और चर्चा चल रही है कि साउथ दिल्ली से उन्हें लड़ाया जा रहा
कर लिया है दक्षिण दिल्ली से उनको लाने की बात,
सवा सौ करोड़ पार्टी हाईकमान तय करेगा।
है।
पार्टी हाईकमान को लगेगा कि Ramesh Bidhuri का पार्टी की यूटिलाइजेशन में कहीं और उपयोग होना है। महामंत्री था ना, यूपी कैसे प्रभारी भेज दिया। अगर पार्टी हो सकता है मुझे राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी बनाना चाहती हो, हो सकता है मुझे राज्यसभा में लाना चाहती हो, हो सकता है पार्टी मुझे और जिम्मेवारी देना चाहती हो।
ये ये भी कयास लगाए जा रहे हैं बिधूड़ी जी, ये भी कयास ये भी कयास लगाए जा रहे हैं क्योंकि राघव चड्ढा एक युवा उम्मीदवार है आप पार्टी की तरफ से, तो शायद दक्षिणी दिल्ली से भी युवा युवा उम्मीदवार को उतारा जाए।
देखो, एक तो मैं अभी बुजुर्ग नहीं हूं, I am sorry, number one. Raghav Chadha से ज्यादा एजुकेटेड हूं, मैं लॉ ग्रेजुएट हूं। अगर ये पेश करने की कोशिश की जाए एक एक सीए को ये कहकर कि वो पढ़ा लिखा है, पढ़ा लिखा, अपना आप ही अपने मुंह मिट्ठू बनना, अब फिर कहोगे उसके लिए भी आप गलत बात कह रहे हो। अब राघव चड्ढा अपने चार चमचों के द्वारा मुंह मिट्ठू बनना कहे, पढ़ा लिखा पढ़ा लिखा, मैं कौन सा इलिटरेट हूं, मैं लॉ ग्रेजुएट हूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैंने ग्रेजुएशन की है, तो राघव चड्ढा से मैं एजुकेटेड ज्यादा हूं।
लेकिन पार्टी एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर से भी डर रही है कहीं।
Ramesh Bidhuri की एंटी इनकम्बेंसी आप अपने चैनल से करा लीजिए, दोबारा चैनल छत्तीसगढ़ को दिल्ली,
छत्तीसगढ़ में सभी सांसदों के टिकट कट गए सर, यूपी की अगर बात की जाए दो दर्जन सांसदों के टिकट कट गए। आप लोग आश्वस्त हैं, आप
देखो
और
आश्वस्त हैं?
देखो देखो
सबसे बड़ी
दिल्ली
देखो मेरी बात सुनो,
बात यह है,
में खलबली मच चुकी है, हलचल बिल्कुल देख।
देखो मेरी बात सुनो, Congress की इतनी खिलाफत के बावजूद भी चवालीस एमपी जीते ना, Congress के जीते ना चवालीस। तो अगर टिकट लड़कर जीतने वाले सांसद होंगे तो Ramesh Bidhuri के खिलाफ जनता में कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। Ramesh Bidhuri के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है विद इन the जो लोग अपने निजी हित और स्वार्थों को लेकर परेशान है बेचारे, कि हो सकता है हम ये बात कहें Ramesh Bidhuri की जगह कमजोर कैंडिडेट आ जाए तो साथ राघव चड्ढा ही जीत जाए तो एक बार निजात मिल जाएगी Ramesh Bidhuri से, तो वो Aam Aadmi Party का एजेंडा चला रहे हैं कुछ लोग, वो चलाते रहे, लेकिन
अच्छा
अच्छा चलिए अब अब
पार्टी
अच्छा ये तो बताइए,
ओवरऑल
हाईकमांड जानता है।
अच्छा ये बताइए आपको गुस्सा क्यों आता है इतना?
लेते हैं अब।
कहां अभी मैंने गुस्सा किया आपसे?
ये बदजुबानी कैसे हो जाती है बार बार?
बज फिर कह रहे बदजुबानी, आप मेरी क्यों इमेज खराब करना चाहते हो? कह रहे बदजुबानी।
अच्छा अच्छा रमेश जी, अब अब जरा पार्टी की बात कर लेते हैं।
अच्छा ये बताओ, अच्छा ये बताओ, आज तक, अच्छा ये बताओ, मैं
रमेश जी पार्टी की बात कर लेते हैं।
मैं बता
पांच साल से सांसद हूं, जनरल सेक्रेटरी रहा, आज तक मेरी पार्टी ने या कभी किसी ने मुझे कोई नोटिस, डिफॉर्मेशन का केस
हाँ नोटिस दिया था,
नोटिस तो आपको मिला
कभी
नोटिस दिया था, उसका
था
नहीं, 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 किसका नोटिस है?
क्या जवाब दिया थोड़ा ये तो बताइए, जो मनोज तिवारी जी ने आपको दिया था।
नहीं, नहीं, जो देख Manoj, who is the Manoj Tiwari? He is the simply party president of Delhi state. मैं वर्किंग कमेटी ऑल इंडिया का मेंबर हूं। मनोज तिवारी को मुझे नोट, आज मैं पहली बार ये बात बोल रहा हूं जब आप बार बार दोहराए जा रहे हैं, मनोज तिवारी को मेरे पार्टी के मेरे आचरण पर संज्ञान लेने का कोई राइट ही नहीं है, ऑल इंडिया पार्टी को है वो। तो कोई आदमी अनजान के कारण से या कहीं अपनी पावर को ना समझते हुए अगर चूक कर दे, गलती हो जाए, तो उसको आप ये कैसे कह देंगे कि वो गलती?
अपने ही सांसद को, वो अपने ही पार्टी के नेता।
अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं लोगों के। देखो अपने अपने हर पार्टी में, हर परिवार में दो बहनें हैं, उनकी शादी होती है, एक साथ रहती हैं, पैदा होती हैं, लेकिन जब शादी होती है तो दोनों बहनों में कंपटीशन रहता है, इससे बेटर घर मुझे मिलना चाहिए।
अच्छा रमेश जी,
अच्छा, तो वो
रमेश जी अब BJP
ये ये
कंपटीशन है यहाँ।
की बात कर लेते हैं।
ह्यूमन बीइंग है, होता है।
BJP ओवरऑल बात कर लेते हैं, किन मुद्दों के साथ BJP इलेक्शंस में?
भारतीय जनता पार्टी आज राष्ट्र का सम्मान जो दुनिया में बढ़ा है, आज जो डेवलपमेंट के हिस्टोरिकल काम हुए हैं, चाहे उज्ज्वला योजना के तहत गरीब को उसका बहन को अधिकार मिला है, चाहे वो कहीं ना कहीं सौभाग्य के अंदर गरीब परिवार का बेटा भी बिजली के उजाले में पढ़ सके, चाहे दिल्ली के अंदर भी जो मैंने कहा है बॉम्बे हाईवे के अगर तेरह घंटे में आदमी बम्बई पहुंच जाएगा द्वारका हाईवे से, छह लाइन की बदल पर।
लेकिन विपक्ष राफेल से घेर रहा है, विपक्ष बेरोजगारी से घेर रहा है।
देखो विपक्ष की, विपक्ष को कुछ ना कुछ तो बोलना पड़ेगा ना, विपक्ष क्या बोलेगा?
लेकिन ये तो बड़े मुद्दे हैं सर।
आप ये बताइए, सुनिए, कोई बड़ा मुद्दा नहीं है।
आपने रोजगार का वादा किया था, रोजगार नहीं मिले, राफेल के इशू पर आप घिर गए बिल्कुल।
नहीं जी नहीं, मैं बता रहा हूं चौदह करोड़ मैडम, चौदह करोड़ लोगों को मुद्रा बैंक से चौदह करोड़ लोगों को रोजगार मिला तभी तो मुद्रा बैंक लोन लिया उन लोगों ने। पिचासी करोड़ रोजगार हैं देश के अंदर युवा, पिचासी करोड़ युवा का चार साल में पैदा हुए। ये Congress के पैंसठ साल के कुकर्मों के कारण वो पैदा हुए, पिचासी करोड़ नौजवान बेरोजगार हैं। अब चार साल में पिचासी करोड़ को समय लगता है ना, लेकिन पहले चार साल में चौदह करोड़ लोगों को रोजगार दे देना छोटी मोटी बात नहीं है। मेरे यहां साउथ दिल्ली पार्लियामेंट में पच्चीस हजार, पच्चीस हजार करोड़ की लागत से इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर बनना है, पांच लाख लोगों को रोजगार मिलेगा उससे, जिसकी नींव प्रधानमंत्री रख के आए और दो साल में बनकर तैयार हो जाएगा। द्वारका पच्चीस सेक्टर में आप अपने चैनल से जाकर मेरी निवेदन है एक बार दिखा भी दें उसको लोगों को। पच्चीस हजार करोड़ की लागत से बनने वाला कन्वेंशन सेंटर है।
अच्छा मुझे बताइए,
तो ऐसा नहीं है कि बेरोजगारी, अब Congress ने तो कुछ ना कोई बोलना है। राफाल के बारे में सीएजी ने क्लीन चिट दे दी, सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन क्लीन चिट दे दी, ना खाता ना बही, राहुल जो कहे वो सही।
अब राहुल जी कह रहे, अब केजरीवाल जी कह रहे हैं मैं राफेल का मुद्दा लोकपाल में लेके जाऊंगा पहली बार, उस पर क्या कहेंगे आप?
केजरीवाल साहब पहले अपने राडू साडू का हिसाब तो कर ले। इस सेक्सुअल स्कैंडल के अंदर अपने मंत्री को उसकी पार्टी में तक क्यों बने हुए हैं? वो बदमाश हमारे पार्टी अध्यक्ष को धक्का देकर गुंडागर्दी कर रहा है उसका, वो उनकी पार्टी में क्यों बना हुआ है? फर्जी डिग्री का आज तक एमएलए उसकी पार्टी में क्यों बना हुआ है? अपनी पत्नी के ऊपर यौन शोषण का आरोप एफआईआर दर्ज करने वाला एमपी आज उसकी पार्टी में क्यों बना हुआ है? केज अपने घर को तो देख ले केजरीवाल,
अच्छा, एक सवाल कि यूपी के सह प्रभारी आप हैं, प्रियंका गांधी को कितनी बड़ी चुनौती मान रहे हैं?
कुछ भी नहीं है। प्रियंका गांधी कोई चुनौती नहीं है। कल मैं टीवी देख रहा था, दो तीन चैनल आज तक भी था, एक न्यूज़ 24 भी था, तीन चार वहां हाँ, उसमें दिखा रहे थे जाके बनारस के अंदर। हंड्रेड परसेंट लोगों ने कहा है कि कोई चुनौती नहीं है। मोदी साहब के टाइम में जो काम हुए हैं, आप भी अपने चैनल से एक बार जाके दिखाओ, देखो आपको पता लगेगा।
अच्छा, ये तो बताइए, ये बताइए, ये नहीं, ये तो बताइए पहले फेज में चार सांसदों की टिकट क्यों काटनी पड़ गई यूपी में?
कहां पे?
यूपी में।
देखो मेरी बात सुनो, अगर किसी ने कोई काम कर रहा है, काम करते वक्त कोई नया कार्यकर्ता उसको भी मौका मिल जाए तो टिकट टिकट किसने मना किया है?
तो यही फॉर्मूला दिल्ली में भी हो सकता है सर, हम तो यही फॉर्मूला हो सकता है।
मैंने तो मना नहीं किया, मैंने मना नहीं किया।
चलिए एक रैपिड राउंड फायर हो जाएगा सर, समय बहुत कम है। पूजा हमारी सहयोगी तैयार हैं सवालों के तीखे बाण के साथ।
आ, पहला सवाल है, क्या लोकसभा चुनाव में जातीय समीकरण बड़ा फैक्टर होगा?
जी जी होता है, देश के अंदर इसको कोई नकार नहीं सकता। लेकिन यह भी कड़वा सत्य है कि मोदी जी ने 2014 में आने के बाद जातिवाद, परिवारवाद, क्षेत्रवाद को खत्म किया, लोगों ने लोगों ने मोदी को माना है। अब मोदी is all ये माना है लोगों ने। तो जातिवाद का फैक्टर है, लेकिन अब वो चलने वाला इतना नहीं है। अभी परसों भी मैं एक रात को ढाई बजे तक एक चैनल दिखा रहा था मुजफ्फरनगर के अंदर, वहां लोग जातिवाद को लेकर अजीत सिंह का नाम, सारे युवा तन के खड़े हो गए, नहीं संजीव बालियान को हम जिताएंगे, नहीं होगा।
यानी नहीं होगा इस बार। चलिए दूसरा सवाल, लोकसभा चुनाव में गांवों के डेवलपमेंट का मुद्दा कितना मायने रखेगा?
बहुत मायने रखता है। गांव के लोगों को भी उनकी ज़मीनें एक्वायर हो गई, उनकी ज़मीनें छीन ली गई सरकारों के कोड़ियों के भाव से। अब उन लोगों के बच्चों को बेरोजगारी के साथ जूझना पड़ रहा है, तो वहाँ डेवलपमेंट होगा कहीं ना कहीं किसी रूप में, तो उनको रोजगार मिलेगा।
क्या छह हजार रुपए साल देने से किसानों की समस्या हल हो जाएगी?
बहुत ज़्यादा। आप पांच एकड़ के किसान की बात मत करिए, जिसके पास दो एकड़ जमीन थी, तीन भाई थे, एक एकड़ रह गई, उसको खेत जोतने के लिए छह हजार रुपये, बीज डालने के लिए छह हजार रुपये मिल जाए, उसका पूरे साल इसलिए शोषण होता था कि बेचारा उधार में ट्रैक्टर से उधार में खेत जुतवाता था, और जो उधार में जोतता था वहां का दबंग आदमी, वो उसका बेचारे का शोषण करता था, बड़े काम कराता था उस बेचारे।
यानी किसानों की समस्या हल होगी, छह हजार बहुत है।
बहुत, ये तो किसान बता पाएंगे, बहुत ज्यादा छोटे किसानों का।
चलिए अगला सवाल, लोकसभा चुनाव में महिलाओं को संसद और विधानसभा में आरक्षण ना देने का मुद्दा कितना मायने रखेगा?
देखो ये महिलाएं भी जानती हैं, और जो इस मुद्दे को उठाता है वो अपनी गिरबान में झांक कर पहले देखे। और लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो, चुनाव जीतने के लिए लड़े जाते हैं, चुनाव जीतने के लिए लड़े जाते हैं। आज भी हमारे यहाँ महिलाओं को कहीं ना कहीं उस नजरिए से, दृष्टि से देखा जाता है, एक सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। तो महिला उस रूप में निकलकर 12 बजे रात को, 2 बजे रात को, वो उतना समय नहीं स्पेंड कर सकती है।
आपके मैनिफेस्टो में महिला सुरक्षा कितना बड़ा मुद्दा बनेगा?
उसके हमारी हमारी प्रायोरिटी रहा महिला सुरक्षा। तीन तलाक क्या है? पूरा विपक्ष एक तरफ है और हम तीन महिलाओं का सम्मान दिलाने के लिए तीन तलाक पर अड़े हुए पार्टी।
क्या देश में भ्रष्टाचार खत्म हुआ?
बहुत 80% खत्म हो गया, बिचौलिए खत्म हो गए,
क्या देश में विदेशों से काला धन वापस आया?
बहुत बहुत काला धन वापस आ गया।
कितना नंबर देंगे मोदी सरकार को?
नोटबंदी के नोटबंदी के 99.9 नोटबंदी के कारण काला धन
एक परसेंट कट गया सर, कहाँ कटा?
वो 2022 तक कंप्लीट होगा ना। विकास की धारा कभी रुकती नहीं है, एक के बाद एक्सपेक्टेशंस रहती रहती है लोगों को।
अच्छा, अपने आप को कितने नंबर देंगे आप?
मेरे को तो जनता देगी, साउथ दिल्ली की जनता देगी, दिल्ली की जनता देगी।
कितने आश्वस्त आप?
अपने कामों को कितना
मैं मेरे कामों के प्रति 101% मैं आश्वस्त हूं और उसका रिपोर्ट कार्ड देना, उसका रिजल्ट देना तो मैं थोड़ी दूंगा, दिल्ली की जनता देगी।
कितने आश्वस्त? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका रमेश जी, समय देने के लिए, यहाँ पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you,
हमारे सवालों का बहुत बेबाकी साथ आपने जवाब दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज चक्रव्यूह के घेरे में थे Ramesh Bidhuri जी, जिन्होंने बहुत बेबाकी के साथ, बहुत अपने आक्रामक अंदाज के साथ हमारे सवालों का सामना किया और कितने भेद पाए चक्रव्यूह को ये आप तय करेंगे। फिलहाल एक ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, आप जुड़े रहिए टोटल न्यूज़ के साथ।